धोंडूपंत नाना साहब पेशवा। महाराष्ट्र की पुण्य भूमि में माथेरान के गिरी शिखर के गौरव और उस गिरी शिखर की तलहटी में हरी चादर से सुशोभित भूमि के गौरव में से किसका वर्णन अधिक किया जाए, इसका निर्णय करना असंभव है। इस हसीन माथेरान की देखरेख में और इस शानदार भूमि की गोद में वेणु नामक छोटा सा गाँव अपनी सहज सुंदरता से पहले ही सुंदर उस प्रदेश को और अधिक सुंदर बना रहा था। वेणुग्राम में जो कुलीन और सदाचार संपन्न परिवार थे, उनमें माधवराव नारायण का परिवार मुख्य रूप से गिना जा सकता था। माधवराव नारायण और उनकी सुशील जीवन संगनी गंगाबाई का जोड़ा उस घर की विपन्नता और दरिद्रता से पीड़ित होकर भी परस्पर प्रेम के सुख में खुद को भाग्यवान समझता था। उस पवित्र परिवार के छोटे से घर में सन 1824 ईस्वी में सबके मन और बदन उस वक्त उल्लास से खिल उठे जब साध्वी गंगाबाई ने पुत्र रत्न को जन्म दिया। वह पुत्र और कोई नहीं बल्कि श्रीमंत धोंडूपंत नाना साहब पेशवा ही थे, जिनके नाम से भारत भूमि की स्वाधीनता की पहली लड़ाई में अत्याचारी राजाओं और कुलसित अंग्रेजों की देह कांपने लगती थी और जिन्होंने स्वराज्य और स्वतंत्रता के लिए मर मिटने वालों में अपना नाम सदा के लिए अजर अमर कर दिया था। नाना साहब जब महज ढाई वर्ष के थे तो साल 1827 ईस्वी में अंग्रेजों की सन 1818 की संधि को स्वीकार कर पेशवा बाजीराव द्वितीय को 34 लाख रुपए वार्षिक पेंशन वाले राज्य का त्याग कर 8 लाख रुपए वाली गुलामी की जंजीरें लेकर पुणे की राजगद्दी से उतरकर भागीरथी के तीर पर ब्रह्मवृत्त यानी आज के बिठूर गाँव में आकर बसना पड़ा। तब नाना के पिता माधवराव नारायण भी रावबाजी के आश्रय में रहने के लिए उनके साथ बिठूर चले आए। वहाँ रहते रहते रावबाजी पेशवा की माधवराव के पुत्र नाना से बहुत ही ममता हो गई। पेशवा के दरबार में नाना साहब अब तो छोटे बड़े सबके आनंद विधान हो गए। नाना के बाल तेज को देखकर पेशवा इतने चकित हो गए कि माधवराव इनके संगोत्री हैं। ये मालूम पड़ते ही उन्होंने नाना साहब को उसी साल 7 जून 1827 ईस्वी को दत्तक पुत्र के रूप में ग्रहण कर लिया। फिर एक दिन वो दिवस भी आया कि बालाजी विश्वनाथ जिस मराठा गद्दी के पहले पेशवा थे, जिसने पानीपत की लड़ाइयाँ लड़ी, जिसने बड़गांव की संधि की और जिस गद्दी पर वीर लड़ाका बाजीराव पेशवा जैसा शक्तिमान योद्धा विराजा हो, उस पेशवा की गद्दी पर नाना साहब की दस्तारबंदी की गई और वो नाना साहब से श्रीमंत धोंडूपंत नाना साहब पेशवा कहलाए।
दरअसल पेशवा बाजीराव द्वितीय ने अपनी मृत्यु पूर्व ही एक पत्र लिखकर श्रीमंत नाना साहब को पेशवाई के सारे अधिकार और अपने वारिसदारी के सारे हक उन्हें सौंप दिए थे। परंतु बाजीराव के मरने का समाचार मिलते ही अंग्रेजी हुकूमत ने घोषित किया कि नाना साहब को आठ लाख रुपए की पेंशन पर किसी भी तरह का अधिकार नहीं है। यानी साफ लफ्जों में कहें तो अंग्रेजों ने नाना साहब को पेशवा मानने से ही इनकार कर दिया था। अंग्रेजी सरकार का यह निर्णय सुनकर बेचैन हृदय नाना ने अंग्रेजों से पत्र लिखकर पूछा, हमारे विख्यात राजवंश से आपका ये कृपण व्यवहार पूरी तरह से अन्यायपूर्ण है। हमारा विस्तृत राज्य और राज्य शासन अब आपको श्रीमंत बाजीराव से प्राप्त हुआ। तब वो ऐसे समझौते पर प्राप्त हुआ कि आप उसके मूल्य के रूप में आठ लाख रुपए प्रतिवर्ष दें। ये पेंशन यदि हमेशा रहने वाली नहीं है तो उस पेंशन के लिए दिया हुआ राज्य हमेशा आपके पास कैसे रहेगा? इस पर अंग्रेजों की ओर से नाना को कहे अंतिम टूक थे कि आपका बाजीराव की पेंशन पर तिनके बराबर भी अधिकार नहीं है। इतना ही नहीं, आपका ब्रह्मव्रत की ओर से प्रदेश पर स्थापित स्वतंत्र शासक का अधिकार भी अब आपको नहीं मिलेगा और हम जो कर रहे हैं वही न्याय है। बहरहाल नाना के उदार अनुरोध को अंग्रेजों ने पूरी तरह से अनसुना कर दिया। इधर आम जनता पर भी अंग्रेजों का क्रूर अत्याचार दिन ब दिन बढ़ता ही चला जा रहा था। लोगों के कलेजों में अंग्रेजों के अत्याचार के विरुद्ध द्वेष उफान मार रहा था। ऐसे में नाना साहब को भी अपनी पेंशन से अधिक लोगों की भावनाओं की ओर ध्यान देने के लिए चिंतित होना पड़ा। नाना ने ठाना कि अंग्रेजों के विरुद्ध क्रांति का बिगुल बचा दिया जाए और उसके सुरों को बैरकपुर की छावनी से उठे असंतोष और मेरठ के धमाकों से उठती गरज में मिला दिया जाए। इस तरह धोंडूपंत नाना साहब पेशवा ने अंग्रेजों के विरुद्ध अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम में न केवल तलवार उठा ली, बल्कि लड़ाई के प्रमुख केंद्र Kanpur की अगुवाई की ओर संपूर्ण अवध के क्रांतिकारियों को अपना सर्वस्व सहयोग प्रदान दिया। नाना साहब पेशवा की गिनती अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष के उन महान क्रांतिकारियों और नायकों में की जाती है, जिन्होंने भारतीयों के दिलो दिमाग और कल्पनाओं को रोमांचित किया। वो Kanpur की मध्यरात्रि थी जब नाना साहब ने क्रांति का विस्फोट किया था। नाना साहब के नेतृत्व में क्रांतिकारियों ने अंग्रेजी खजाने पर कब्जा कर लिया, जेल खाने के फाटक खोल दिए गए, शस्त्रागार और सरकारी दफ्तर क्रांतिकारियों के कब्जे में आ गए। Kanpur के कल्याणपुर में नाना साहब ने भारतीय शूरवीरों का मोर्चा संभाला। नाना द्वारा Kanpur में क्रांति का शंखनाद होते ही आसपास के इलाकों में भी क्रांति के नए जोश की लहर दौड़ पड़ी। जनता, किसान, जमींदार और अन्य सभी प्रभावशाली व्यक्तियों ने नाना से प्रभावित होकर उनका साथ दिया।
nana sahib ने अंग्रेजों के खूंखार ब्रिगेडियर जनरल हेवलॉक के साथ Kanpur में अलग अलग कई युद्ध लड़े, लेकिन क्रूर हेवलॉक की आगजनी और घिनौनी रणनीति के आगे भारतीयों के शौर्य ने वो मुकाम न हासिल किया जिसकी लौ उसके सीने में धधक रही थी। बावजूद इसके नाना के नेतृत्व में भारतीय क्रांतिकारियों ने Kanpur को आजाद कराया, अंग्रेजों को बड़ी क्षति पहुंचाई और अपनी मिट्टी की आजादी के लिए दम भर लड़े। मगर अंततः अंग्रेजों द्वारा नाना की गिरफ्तारी के लिए उस समय एक लाख रुपए इनाम की घोषणा कर दी गई। ऐसे में नाना को गुप्त होना पड़ा। मई अठारह सौ अट्ठावन में समाचार मिला कि नाना बेगम हजरत महल और अजीमुल्ला के साथ नेपाल के जंगलों में चले गए हैं। इस तरह nana sahib कभी भी अंग्रेजों के हाथ ना आ सके। देश nana sahib के त्याग, शौर्य, सहयोग और स्वाभिमान के साथ लड़ी गई नैतिक लड़ाइयों की प्रशंसा करते हुए उनका सदा ऋणी रहेगा। जय हिंद।
भाइयों, अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको चैनल की हर नई अपडेट्स मिलती रहे।